मुंबई से चैपुर के लिए उडान भरने वाल जेट एरवेज की फ्लाइट में एक बड़ा हाथसा होते होते बच गया केविन दबाव को संतुलिद करने वाला बटन न दबाने के कारद फ्लाइट के अंदर ऑक्सिजन की कमी हो गई जिससे फ्लाइट में बैठे 166 यात्रियों की जागपर बनाई फ्लाइट के टेक आफ के कुछ देर बाद ही उसकी मुंबई एरपोर्ट पर वापस लाइडिंग कराई गई जेट एरवेज की फ्लाइट 9W697 में क्रू की गर्णी के कारद यात्रियों की चान खत्रे में पड़ गई मुंबई से जैपूर के लिए निकली इस फ्लाइट में क्रू केबिन दबाव को संतुलिद करने का स्विच दबाना भूल गया इस कारद कई यात्रियों के नाक और कान से खूल बहने लगा वही कई यात्रियों ने सिर्दट की भी शिकायद की फ्लाइट के अंदर रेकॉर्ड किये गए वीडियो में साफ साफ दिखाई दे रहा है कि कैसे परेशान यात्री आक्सिजन मास्ट का सहारा ले रहे है डीजी सीय ने बताया कि क्रू को ड्यूटी से हटाया गया है और एरक्राफ्ट एक्सिदेट इन्वेस्टिकेशन प्यूरू इस मामले की चार्ज करे है जेट एरवेस ने भी अपने इस लापरवाही पर खेच चताया है प्यूरो रिपूर्ट दव्यू एनन न्यूस प्यूरो